तो हेलो फ्रैंस इस फाली वीडियो में मैं आप सभी को यहां पे शोक कर देता हूँ कि यहां पे शौमी ने हाइपर ओएस की इंटरनल टेस्टिंग और यहां पे शौमी यहां पे कौन-कौन से डिवाइस के लिए रिकॉर्मेंट स्टार्ट करने वाला है कि यहां पे इन इस फाली वीडियो में आप सभी को पूरी इंफ्रमेशन मिलने वाली है वीडियो को शुरू से लिके लास तक देखते रहेना बागी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और जोइन भी कर लेना मेरा टैलिकम चैनल फॉर मोर इंफोर मेशन सो यहां पे आपको शौमी 14 रड्मी यहां पर देखने के लिए मिल जाते हैं जैसा कि शौमी 11 Mi 10S शौमी 5 955 फोड़ा सब्सक्राइब नवेंगे टेवण यहां वैंजी नाम यहां पर देखने लिए मिल जाता है और आपको इस 12C का भी नाम यहां पर देखने के लिए मिल जाता है तो यहां पर Xiaomi ने finally and finally HyperOS की internal testing स्टार्ट कर दी है और आपको multiple Xiaomi devices में HyperOS के stable updates चाइना, global इंडिया में बहुत ही जल देखने के लिए मिल जाएंगे और आपको यहां पर Xiaomi Pad 6 Series के साथ, K60 Series का भी नाम यहां पर देखने के लिए मिल जाता है और इसी के साथ आपको इसमें Redmi K30, Redmi Note 9 4G जो इंडिया में Redmi 9 Power के नाम से है और आपको इसमें Redmi Note 9 5G, Redmi Note 9 Pro, K30S Ultra इन सभी के भी नाम मिल जाते है जो कि क्लियरली शो करता है कि यहां पर Xiaomi HyperOS को Android 12 पर भी बेश्ट यहां पर देने वाली है और यह यूजर्स के लिए बहुत बड़ी गुड़ी न्यूस भी देखने के लिए मिल जाती है आपको यहां पर कौन से स्टेबल अपडेट का वेट है और आप यहां पर कौन सा शॉमी का डिवाइस यूज कर रहे हैं जो हाइपर ओएस के लिए वेलिजिवल है कमेंट करके जूरू गजाना बागी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और जोइन कर लेना टेलिकम चैनल फॉर मोर इंफॉमेशन रिलेटेट तो शॉमी हाइपर ओएस हाइप